हेलो गाईज तो चलिए इस वीडियो में हम लोग देखेंगे document object model क्या है अब document object model सबसे simple चीज है ठीक है बहुत से लोगों का यहाँ पर confusion है कि document object model exactly है क्या अब देखिए simple सी चीज है नाम में ही सब कुछ है बॉक्यूमेंट मतलब यहाँ पर जो भी आपको यह क्या है आपकी document है ठीक है ब्राउजर जो है आपका यह क्या है यह आपका document है correct तो इस document में आप क्या लिखते हो आपको पता है आप html tags लिखते हो हम लोग head tag लिखते है, head element है, body element लिखते है, ठीक है, यह h1 है, anchor, ul वगेरा सारी चीज़े, तो यह क्या है, html की elements है, simple, इतना clear है, तो यह हम लोग जो लिखते हैं, इनको objects कहा जाता है, ठीक है, अब सबसे फिर से बताता हूं, देखिए, यह आपका एक document है, इस document में आप जो भी चीज लिख रहे हो, उसको object कहा जाता है, ठीक है, जैसे head जो है, यह एक object है, अब html आपने लिख दिया, यह object है, यहाँ पर meta आपने लिख दिया, यह भी एक object है, यह आपने comment किया है, यह सारी चीज़े क्या है, यह एक object के route में, हमारा जो browser है, वो object के route में देखता है, ठीक है, तो document आप समझ गए, कि document क्या है, इसके अंदर हम जो लिखते हैं, उसको कहते है object, यह दो समझ गए हम लोग, अब model क्या है, अब model कुछ नहीं है, simple जो आपने उपर से नीचे जो भी लिखा है, वो एक tree form में create होता है, अब tree form में कहने का मतलब है, मैं यह आप आपको एक दिखाता हूँ, देखिए, यह dumpster school से लिया हूँ है मैंने, सबसे पहले चीज़ देखिए, document दिख रहा है आपको, मतलब ही वहाँ पर एक tree generate होता है, यह ऐसा कह सकते हो कि internally वह ट्री बनाता है, कब जब आप यहाँ पर यह सारी चीज़े लिखते हो, अब जैसे आपने HTML लिख दिया, फिर आपने head लिख दिया, फिर body लिख दिया, और यह सब कुछ लिख दिया, h1 वगेरा, ठीक है, जैसे आपने लिख दिया, फिर यहाँ पर यहाँ पर रीफ्रेश करोगे जो page को, तो रीफ्रेश करने उनके बाद, पहला जो चीज़ create होत ठीक है, फिर इसके नीचे जो आता है, पहला root element जो आता है, ध्यान दिजिए, यहाँ पर element कहा गया है, तो यह जो HTML है, यह आपका पहला root element होता है, और इस HTML के under सारे elements होते हैं, ठीक है, अब यहाँ पर जैसे दिखाया है, देखें, यहाँ पर root element के नीचे branches से निकली हुई ह अब इसके नीचे दिखिए, head निकला है, अब head क्या है, यहाँ पर यह head tag है, यह किसके नीचे है, HTML के under है, इसलिए यहाँ से यहाँ पर दिख रहा है, अब जैसे head के अंदर हम जाते हैं, तो head के अंदर देखिए title मिल रहा है, हाँ यहाँ पर meta भी है, वहाँ पर दिखाई नीचे दे रहा है, लेकिन, इस head के अंदर actual में तीन चीज़े हैं, मैं आपर दिखाया नहीं है, लेकिन आपको समझाने के लिए सिप मैं अभी बता रहा हूँ, क्योंकि यह जो diagram है, वो W3 schools का है, और हमारा जो लिखा हुआ चीज़े है, वो हमारी चीज़े है, ठीक है, इस आपर देखिए, document object model है, क्या एक text है, तो यह text भी इसके अंडर आएगा, देखिए, element के अंदर, तो यह क्या होता है, यह document मैंने dom का tree form करता है, यानि tree जैसा कुछ दिखता है आपको, simple, अब यहाँ पर देखिए, element body, दूसरा जो इसका root element है, जो HTML है, इसका दूसरा जो child है है, head tag है, फिर दूसरा जो child है, वो body tag है, अब body के अंदर देखिए, आपने क्या-क्या लिखा हो यहाँ पर, तो body में, h1 है, anchor है, अब फिलाल यहाँ सिर्फ h1 anchor है, हमारे पास थोड़ा extra चीज है, तो यह छोड़ देजी आप, तो फिलाल इतना समझें कि body के अंदर, जो है h1 है, वह h1 क्या हो जाएगा, body का child हो जाएगा, anchor क्या body का child हो जाएगा, फिर attribute क्या है, body का, body का नहीं, attribute इसका है, ठीक है, anchor का attribute है, तो लेकिन attribute भी बाहर निकलता है, क्यों, क्योंकि anchor में यहाँ पर attribute है, इस वज़े से anchor का attribute भी यहाँ पर आता है, ठीक है, और h1 में, यहां पर दिखा रहे हैं तो यह सारे चीजे देखिए कुछ इस तरह आपका ट्री बन जाता है और इसलिए उसको कहते है Dom Tree और इसको कहते है Model Simple तो यही आपका क्या है Document Object Model जो आप यहां पर चीजे लिख रहे हो तो वही आपका Document Object Model है और यह सारी चीजे देखिए यहां पर लिखा हुआ है With the HTML Dom, JavaScript can access and change all the elements of an HTML Document तो यह Model अब जो भी आपने आपर लिखा हुआ है यह सारी चीजे हम क्या कर सकते है JavaScript के जरीए Access कर सकते है Access करने के बाद उसको Change कर सकते है या फिर मुझे कोई यहां पर content change करना है या फिर मुझे मेरे HTML के elements change करने है या फिर delete करना है मुझे event लगाने है मुझे जो भी manipulation करना हो वो मैं JavaScript के साथ कर सकता हूँ इस HTML Dom पे ठीक है तो बस यही कहा गया है और यह जो आपका दिकर आई यह Dom tree है अब इसमें देखिए इनको element कहा जाते है जैसे अभी यहां पर root element है तो और एक चीज यहां पर node कहते हैं ठीक है अब node अभी वो सारे चीज और मैं detail में आगे समझाओंगा node वो topic पे आने के बाद अब इतना समझीए कि इनको element node कहा जाता है जैसे अभी HTML क्या है एक element node है ठीक है head क्या है एक element node है अब जैसे body क्या है element node है h1 element node है अभी लेकिन h1 के जब अंदर आते हैं ठीक है छोटी-छोटी चीजे वह भी ध्यान में रखने हैं अभी जैसे anchor है, anchor के एक element node है लेकिन anchor का जो attribute है उसको कहा जाता है attribute node जैसे इनको कहते है text node, attribute को कहते है attribute node और इसको कहते है element node ठीक है तो यह सारे चीजे common होने वाले है आगे जाके हम लोग आगे जाके सब यही चीज करने वाले इसलिए फोड़े से नाम अभी से शुरू करिए ध्यान में रखना ठीक है जो जो भी आपको यहां पर दीकरा है यह सारे क्या है node से ठीक है इतना clear हो गया अब simple यही चीज है document object model इससे जादा और कुछ भी नहीं है अब देखे मैं आपको यहां पर एक script में document बताता हूं अब document में क्या क्या आता है तो वह देखने के लिए मैं आपर script लिखता हूं मैं लिखता हूं एक variable और यहां पर लिख देता हूं document क्या है एक object है simple तो इसको हम लोग करके देखेंगे exactly है क्या यह document ओके तो यहां पर जब मैं console करता हूं और जब हम लोग यहां पर जाते हैं यहां पर मैं देखिए refresh करता हूं ठीक है तो देखें आपर हमें document मिल जाता है और एक arrow है इसके अंदर अब document के जैसे मैं hover कर रहा हूं इसको तो आपको यहां पर देखिए इसको hover कर रहा हूं तो आपको यहां पर HTML देखिए पूरा HTML दीख रहा है उपर बराबर head पे जब hover करते है head के अंदर जो भी चीजे अब हेड में अभी टाइटल तो आपको यहां पर है अब बॉड़ी में जाते चलो बॉड़ी देखिए बॉड़ी का जो दिख रहा है आपको यह पूरा बॉड़ी हाइलाइट कर रहा है फिर आप H1 पर जाओ तो देखिए मैंने सिंपली क्या लिखा है यहां पर एक इस ऑप टेखा है कैसि अपने चीज आपको यह Statue में यहागा है यह सारी तो यही कि आपका dom tree है और यह सब चीजे होती है इस document object के अंदर अब इतना समझ में समझ गया आप कि चलो बाकी की चीज़े हम लोग next वीडियो में देखेंगे तो मुझे सिर्फ इस वीडियो में आपको यही समझाना था कि exactly document object model है क्या document object model सिर्फ नाम बड़ा है वैसा कुछ है ने उसमें यह बहुत सिंपल चीज है और इसके अंदर यह जो document के अंदर जो भी html के elements होते है वह हम जावा स्क्रिप्ट की जरिये उसको access करके उसको manipulate कर सकते हैं हम लोग events लगा सकते हैं हम लोग बहुत सारे चीज़े कर सकते हैं व पूछिए उसका answer में आपको जरूर दूँगा तो इस वीडियो में इतना ही गाईज मिलते एकले वीडियो में thanks for watching